आकृति में छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, जहां ABCD भुजा 14 सेंटीमीटर का एक वर्ग है। तो हम आकृति को समझते हैं। ABCD हमें एक वर्ग मिला है, ABCD एक वर्ग मिला है जिसमें वर्ग की प्रत्येक भुजा की जो लंबाई है वो है 14 सेंटीमीटर। चार वृत्त उसमें बने हुए हैं। तो वृत्तों को यदि हम देखें तो पहला वृत्त और दूसरा वृत्त, अर्थात जो पहली पंक्ति में वृत्त हैं उनके व्यास का योग 14 सेंटीमीटर के बराबर है। तो प्रत्येक वृत्त जो है उसकी, उसका जो व्यास होगा वो 7 सेंटीमीटर का होगा। ये आकृति से स्पष्ट है। तो हम सबसे पहले निकालते हैं ABCD जो वर्ग है उसका क्षेत्रफल। ABCD वर्ग का क्षेत्रफल हो गया 14 इंटू चौदह अर्थात एक सौ छियानवे centimetre square. ABCD एक वर्ग है, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है, इसलिए ABCD का क्षेत्रफल हो गया एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्योंकि दो वृत्त जो हैं उनका, उनके व्यास का योग मिलके होता है 14 सेंटीमीटर, तो प्रत्येक वर्ग का व्यास हो गया, प्रत्येक वृत्त का व्यास हो गया चौदह बटे दो अर्थात सात सेंटीमीटर। प्रत्येक वृत्त का व्यास सात सेंटीमीटर के बराबर है। तो स्पष्ट है कि त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या हो जाएगी सात बटे दो सेंटीमीटर, त्रिज्या सात बटे दो सेंटीमीटर। और जब हमें त्रिज्या पता है तो हम वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर अर्थात पाई इंटू सात बटे दो का स्क्वायर, पाई इंटू सात बटे दो का स्क्वायर कैलकुलेट करें तो पाई होता है बाईस बटे सात, सात बटे दो का स्क्वायर हो गया सात इंटू सात बटे चार। कैलकुलेट करें तो ये मान आता है सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एक वृत्त का क्षेत्रफल हो गया सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ ऐसे चार वृत्त हैं। यहाँ चित्र में हम देखते हैं कि चार वृत्त इस प्रकार से हैं। प्रत्येक वृत्त का क्षेत्रफल सतहत्तर बटा दो सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो चार वृत्तों के लिए कितना हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा चार इंटू सतहत्तर बटा दो, दो से चार कट जाएगा दो बार, और दो इंटू सतहत्तर हम देखते हैं कि एक सौ चौवन होता है, इसलिए चारों वृत्तों का क्षेत्रफल हो गया एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। हम अब देखते हैं कि हम ABCD वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कर चुके हैं, एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है और चारों वृत्तों का क्षेत्रफल ज्ञात कर चुके हैं, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो यहाँ चित्र से स्पष्ट है कि जो छायांकित भाग का क्षेत्रफल है वो हम प्राप्त कर लेंगे जब हम वर्ग ABCD के क्षेत्रफल में से घटा दें चारों वृत्तों का क्षेत्रफल। इस चित्र से स्पष्ट है कि जो हमने अभिष्ट हमारा क्षेत्रफल है, जिसे हमने पीले रंग से दर्शाया हुआ है, वो क्षेत्रफल क्या होगा? ABCD का क्षेत्रफल, वर्ग ABCD का क्षेत्रफल माइनस चारों वृत्तों का क्षेत्रफल। तो यहाँ अभिष्ट छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर है वर्ग ABCD का क्षेत्रफल माइनस चारों वृत्तों का क्षेत्रफल। दोनों मान हमें ज्ञात हैं। ABCD का क्षेत्रफल है, वर्ग ABCD का क्षेत्रफल एक सौ छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है और चारों वृत्तों का क्षेत्रफल है एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसलिए हमारा अभिष्ट क्षेत्रफल हो गया एक सौ छियानवे माइनस एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर अर्थात बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर।